ये मारता नहीं है, ये तो अपना।
दोस्तों, आज के वीडियो में शेयर कर रही हूँ अपने दो life time experience, cardio exercise और बहुत कुछ है आज के वीडियो में, तो बिल्कुल भी मिस मत करना, लास्ट तक ज़रूर देखना। तो सुबह सुबह का वक्त है और मैं यहाँ पर कार्डियो कर रही हूँ। कार्डियो में यूजुअली बहुत जंपिंग होती है, लेकिन मैं अपना वर्जन कर रही हूँ तो इसलिए इसमें कम जंपिंग है। आप इसको ईजीली कर सकते हैं, क्योंकि मुझे ब्रीदिंग की थोड़ी सी प्रॉब्लम आ जाती है अगर मैं ज़्यादा करती हूँ। तो मैंने सबसे पहले किए जंपिंग जैक्स और उसके बाद में स्क्वाट्स, और ये कम से कम मैं टेन टेन टाइम करती हूँ और इसके कम से कम दो से तीन सेट, मैक्सिमम चार सेट मैं डेली करती हूँ। स्टेप बाय स्टेप मैं ये एक्सरसाइज करती हूँ, जो कि पूरी बॉडी के लिए ही अच्छी है। अगर आप Weight लॉस प्रोग्राम ज्वाइन कर रहे हैं तो आपको बाहर कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। ये सारी एक्सरसाइज अगर आप घर पर ही कर लेंगे, लेकिन रूटीन तो आपको विजिबल रिज़ल्ट देखने के लिए मिलेंगे। और आपको अगर मैं अपनी बात बताऊं तो मेरा बहुत ज़्यादा वेट बढ़ गया था, लेकिन मैंने काफ़ी कंट्रोल कर रही हूँ, अभी भी कोशिश जारी है। तो इस एक्सरसाइज़ को मैं डेली करती हूँ, लेकिन थोड़ा डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल में। जैसे आज कार्डियो कर लिया, कल कुछ डांसिंग स्टाइल में कर लिया एक्सरसाइज, एक दिन योगा कर लिया। योगा तो मैं बहुत रेयरली कर रही हूँ आज, लेकिन ये एक्सरसाइज करने में थोड़ा सा एनर्जी ज़्यादा लगती है। जितना आपका कैलोरीज बर्न होती हैं उतना ही आप लाइट फील करते हैं। मेरे साथ में तो एटलीस्ट ऐसा ही है, तो मैं डेली ये कर रही हूँ। तो सुबह सुबह म्यूज़िक लगा लेती हूँ और अच्छे से अपनी एक्सरसाइज जो भी रहती है मेरी वो मैं कर लेती हूँ। तो ये सारी एक्सरसाइज आप जो मैं वर्जन कर रही हूँ, जंपिंग वाला नहीं कर रही हूँ, तो आप इनको आसानी से फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने स्क्रीन पर शो भी कर दिया है कितने कितने टाइम के लिए कौन-कौन सी एक्सरसाइज मैं करती हूँ। तो मैं आपको फिर भी सजेस्ट करूँगी कि अगर आप प्रॉपर Weight लॉस प्रोग्राम जाना चाहते हैं तो अपने डाइटिशियन, न्यूट्रिशियन और अपने डॉक्टर वगैरह या ट्रेनर की सलाह ज़रूर लें। ये सभी एक्सरसाइज करने में लगभग थर्टी टू फोर्टी मिनट्स लग जाते हैं। और एक्सरसाइज करने के बाद में मॉर्निंग के जितने भी काम थे मैंने सभी वो किए, जैसे कि साफ़ सफाई करने के बाद में आज बनाई थी ये रंगोली। और उसके बाद में आपको दिखाती हूँ अपने फ्लावर्स जो कि बहुत खूबसूरत से खिले हैं आज। घर के डेली कामों के साथ साथ मैं अपने प्लांट्स की केयर कैसे करती हूँ, अगर आप जानना चाहते हैं तो मेरी गार्डनिंग प्लेलिस्ट ज़रूर चेक करें। वहाँ पर आपको 500 से ज़्यादा वीडियो देखने के लिए मिलेंगे और ईच एंड एवरी प्लांट के ऊपर मैंने वीडियो बनाया है ऑलमोस्ट, तो आप उसको ज़रूर चेक कीजिएगा। तो प्लांट्स केयर तो मैं मॉर्निंग में कर लेती हूँ और उसके बाद में आज मैंने बहुत सारे कंटेनर क्लीन किए थे। लंच भी मैं प्रिपेयर कर चुकी हूँ। बहुत सारे काम मैं लगभग 11 से 12 के बीच में कर लेती हूँ और 12 बजे के बाद में मैं लंच प्रिपेयर करने के बाद में थोड़ा सा मार्केट का काम था वो करने के लिए गई थी। रास्ते में मिले मुझे गजराज। ये मेरे लिए बिल्कुल नया एक्सपीरियंस था जो मैंने कभी इनको टच करके नहीं देखा था।
आगे जाओ, टच करो, टच करो, हाथी मारने वाला नहीं। इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो आप, ये मारता नहीं है, ये तो अपना सूंड उठाता रहता है।
लगाओ प्रेम से लगाओ ऐसे।
मैंने फर्स्ट टाइम अपनी लाइफ में एलिफेंट को इतनी पास से टच करके देखा। देखा तो दूर से बहुत बार है, लेकिन टच करके मैंने पहली बार देखा और मुझे डर भी बहुत लग रहा था। जैसे अजगर को गले में डालने पर फीलिंग आती है ना, ऐसी फीलिंग <laughs> मुझे यहाँ पर आ रही थी।
इसको ना, इसको लेके आया आसाम से लाया है।
इतनी दूर से आसाम से आए थे गजराज और मैं भी मार्केट का काम कर आई।
लंच में बने हैं ब्लैक चने और गोभी आलू। तो गोभी आलू वगैरह सब मैंने डाइनिंग टेबल पर लगा दिया है, इसको भी इस बोल में ट्रांसफ़र करने जा रही हूँ। और यहाँ पर आ गई है मेरी सब्जी मंडी। आप में से सभी फ्रेंड को जिस चीज़ को जो जो चाहिए वो लेकर के जा सकते हो यहाँ से। और फ्रूट्स और वेजिटेबल्स सब हैं। अभी इनको मुझे शिफ्ट करना है फ्रिज में।
ऑलमोस्ट एक बजे तक मैं अपने घर के सारे कामों से फ्री हो गई, मार्केट का काम भी फ्री कर लिया था। और उसके बाद में मैंने आप सबके लिए शूट किया था एक स्टिचिंग वाला D I Y. By the way, अगर आपने नहीं चेक किया तो वो ज़रूर चेक कीजिएगा।
बजे हैं दिन के ट्वेल्व फाइव और मैं रेडी हो गई हूँ क्योंकि मुझे कहीं जाना है। एक लाइफ टाइम एक्सपीरियंस करने के लिए जा रही हूँ और ये एक्सपीरियंस मेरी छोटी सिस्टर ने भी किया था बहुत सालों पहले, लेकिन बहुत ज़्यादा ख़राब एक्सपीरियंस रहा उसका। और मैं उसी एक्सपीरियंस को करने के लिए जा रही हूँ काफ़ी सालों के बाद में। अच्छा हुआ तो मैं आप सबके साथ में ज़रूर शेयर करूँगी। वैसे भी शेयर तो करूँगी ही, अगर अच्छा नहीं भी हुआ तभी भी शेयर करूँगी। तो कहाँ जा रही हूँ वो आपको रास्ते में बताऊँगी, वहाँ पहुँच करके बताऊँगी, बल्कि आप खुद ही गैस कर लोगे कि कहाँ जा रही हूँ। चलिए मैं जा रही हूँ कैब से, हस्बैंड मुझे रास्ते में मिलेंगे तो आपको भी लेकर के।
तो दोस्तों जगह देख करके तो आप समझ ही गए होंगे कि मैं कहाँ आई हूँ। ये एक्चुअली मेरी बहुत लंबे टाइम से इच्छा थी, लेकिन सडनली एकदम से प्रोग्राम बना और एकदम से हम यहाँ पर आ गए। और हस्बैंड भी आए थे मेरे साथ में हालांकि, लेकिन थोड़ी देर के बाद ही उनको जाना पड़ा। तो पहली बार ऐसा हुआ कि एक ऐसे काम के लिए जिसकी मेरे बहुत लंबे टाइम से इच्छा थी, मुझे अकेले ही वो कराना पड़ा, क्योंकि हस्बैंड को डॉटर को स्कूल से पिक करने के लिए जाना था तो उनको जाना पड़ा और मुझे यहाँ पे बहुत लंबा टाइम लगा। स्टूडियो के आर्टिस्ट और ओनर सबका काम भी बहुत अच्छा था और नेचर भी बहुत अच्छा था। हमने काफ़ी सारी बातें की।
मैं वैसे आठ साल से एक्सपीरियंस हूँ और बाकी मैं यहाँ पाँच साल से हूँ इस मार्केट में।
अच्छा।
फोर्टी वन
अच्छा, पाँच साल। अच्छा, मैं बनवाऊँ, लेकिन मुझे ऐसा लगता था कि ये पेनफुल होगा।
पेनेबल है मैम, पेनफुल तो है ही नहीं। और ये आर्ट है, कोई प्रोडक्ट तो है नहीं।
हाँ वो तो है,
इससे लाइफ में चेंजेस आते हैं, पर्सनैलिटी में चेंज आता है हमारी और हमारी सोच में चेंज आता है टैटू करवाने के बाद।
बिल्कुल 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 बिल्कुल, हाँ।
तो क्या रहता है, ये लाइफ लॉन्ग लाइफ आपके साथ रहता है। टैटू करवाएं और मैम चैनल को चैनल को और आगे बढ़ाएं, ठीक है।
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये सब
तो आपके स्टूडियो का टाइम क्या से क्या है?
मेरा स्टूडियो का टाइम ग्यारह से नौ है, बाकी क्लाइंट्स के ऊपर डिपेंड करता है।
अच्छा।
मैंने जो टैटू कराया है वो बहुत स्पेशल है, आपको वीडियो के लास्ट में दिखाऊंगी ज़रूर। और यहाँ पर काफ़ी टाइम लग गया, लेकिन कभी भी आप टैटू बनवाने के लिए आएँ तो कम से कम ढाई तीन घंटे निकाल करके आएँ। और अगर आप यहाँ पर बनवाना चाहते हैं तो लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। इनका जो एड्रेस है, पूरा एड्रेस मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप चेक कर सकते हैं। और अगर आप ट्राई सिटी में हैं और टैटू बनवाना चाहते हैं तो बनवा सकते हैं। फाइनली ये देखिए, ये बन गया मेरा टैटू।
हूँ यहाँ पर करवा के अपना टैटू और ले लिए मैंने समोसे। अभी कैब का वेट कर रही हूँ और जाएंगे घर। फिर भूख लगी है बहुत ज़ोर से, तो घर पर जा कर के चाय बनाऊंगी और खाऊंगी मैं समोसे। तो अभी हो गए रात के 8:30 और मैंने आने के बाद में बस पूजा की है और खाना रेडी किया है। और सुबह में ना कुछ प्रोडक्ट आए थे सेल में, मैंने परचेज़ किए थे, सोचा था आप सबके साथ में शेयर करूंगी, लेकिन आज सुबह से बहुत ज़्यादा बिजी डे गया है और मुझे काफ़ी लेट भी हो गया, इस करके मैं अभी आपको दिखाती हूँ। और काफ़ी यूज़फुल से प्रोडक्ट हैं, मैंने अपने लिए काफ़ी टाइम से उनको यूज़ कर रही हूँ और अच्छे रिज़ल्ट मुझे दिए हैं, तभी मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। और कुछ मेरे फेवरेट हैं और कुछ मैंने इसी बार ट्राई करने के लिए मंगाए हैं, आपके भी काम में आ सकते हैं, तो आपको भी शेयर करना चाहिए। जो प्रोडक्ट वो आपके साथ में शेयर कर रही हूँ, इसमें है कुछ Skincare, कुछ हेयर केयर, कुछ मेकअप और क्या-क्या है चलिए बताती हूँ। तो सबसे पहले हेयर केयर की बात कर लेते हैं। और हेयर केयर के लिए हेयर मास्क बहुत अच्छी चीज़ होती है जो कि मैं रेगुलर बेसिस पर यूज़ करती हूँ। तो ये WOW Skin Science का ना मुझे काफ़ी अच्छा लगा, मैंने पहले भी एक बार यूज़ किया था और पूरा डब्बा मैंने यूज़ करके देखा, मुझे अच्छा लगा, अच्छे रिजल्ट मिले, बालों में एक अच्छा सा वॉल्यूम आ जाता है, टेक्सचर भी अच्छा है इसका। तो ये अभी डब्बा मैंने ओपन नहीं किया है, एक्चुअली अभी सुबह में ही आया था। तो ये मैंने एक मंगाया है कोकोनट मिल्क, ये वाला काफ़ी अच्छा है। इसमें एक एवोकाडो वाला भी आता है, वो मुझे शायद उतना अच्छा नहीं लगा या मुझे उसके रिज़ल्ट उतने अच्छे नहीं लगे जितने कोकोनट मिल्क के लगे। दूसरा लिया है मैंने WOW Skin Science का ही Hair Conditioner, ये है organic virgin coconut oil plus avocado oil. तो एक ये मैंने लिया है। कंडीशन करना बालों को बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है अपने फ्रिजी और डल हेयर को ख़त्म करने के लिए। थोड़ा सा टिप्स के ऊपर ज़रूर कंडीशनर करना चाहिए हेयर वॉश के बाद में।
एक ये grapefruit blush bath salt लिया है, ये बॉडी क्यूपिड का है और काफ़ी अच्छा लगता है मुझे बाथ सॉल्ट। अगर दिन भर बहुत ज़्यादा काम करते हैं तो ऑब्वियसली आप कई बार वर्कआउट करते हैं, बहुत ज़्यादा काम हो जाता है तो हमारी बॉडी मसल्स में बहुत ज़्यादा पेन होने लगता है। तो अगर आप बाथ सॉल्ट से थोड़ा सा स्नान कर लेते हैं, <laughs> शुद्ध भाषा में बोलूँ तो थोड़ी सी थकावट दूर होती है, मांसपेशियाँ जो होती हैं वो रिलैक्स होती हैं। तो मैं हमेशा बाथ सॉल्ट का यूज़ करती हूँ और अगर आपको थकावट ज़्यादा हो जाती है तो ज़रूर यूज़ करना चाहिए, आपको फ़र्क ज़रूर पता। तो अच्छा लगा वही मैं आपको बता रही हूँ। अब बात करती हूँ मैं फ़ेस की केयर की। तो फेस की केयर के लिए मैंने सबसे पहले ये ममा अर्थ का मुल्तानी मिट्टी फेस वॉश लिया है। ये जैसे समर्स में आप देखेंगे ऑयली ऑयली स्किन ज़्यादा हो जाती है, तो ये एक्ने और ऑयल कंट्रोल करने के लिए है। ये बुल्गेरियन रोज़ का इसके अंदर मिक्सचर है और मुल्तानी मिट्टी जैसा इसका टेक्सचर है, इस तरीके से अगर मैं आपको दिखाऊं, ये बड़ा मतलब मुल्तानी मिट्टी जैसा ही टेक्सचर है और इसमें कोई भी फ्रेगरेंस नहीं है, बहुत ही हल्की माइल्ड सी फ्रेगरेंस है। तो जो अच्छे प्रोडक्ट होते हैं ना उसमें आप देखिएगा स्मेल या फ्रेगरेंस कम होती है। मैंने लिया है फेस पैक। फेस वॉश तो मैं यूज़ किया सुबह, लेकिन अभी ये फेस पैक यूज़ नहीं किया। इसमें हल्की हल्की सी, बहुत हल्की सी माइल्ड सी खुशबू है, मुल्तानी मिट्टी जैसा इसका टेक्सचर है और रोज़ जैसा हल्का पिंक कलर का ये फेस पैक है। तो एक मैंने ये लिया है। इसके बाद में अब बारी आती है मेकअप की। डेली रूटीन में जब हम मेकअप करते हैं तो बहुत ज़्यादा हैवी प्रोडक्ट तो नहीं लगा सकते अपने फेस पर, लेकिन आ, बिल्कुल भी डल सा मेकअप अगर अपने फेस को प्रेजेंटेबल नहीं बनाएंगे तो वो अच्छा नहीं लगता, खुद को ही अच्छा नहीं लगता। इसलिए मैं थोड़ा बहुत मेकअप डेली रूटीन में करती हूँ। तो कोई भी जो भी आप मॉइस्चराइज़र लगाते हो उसके बाद में मैं भी मॉइस्चराइज़र तो लगाती हूँ, उसके बाद में कभी-कभी जैसे कहीं बाहर जाना होता है या आ, कुछ भी ऐसा काम है निकलने वगैरह का, तो हल्का सा मेकअप तो बनता ही है। तो ये देखिए कलर बार का मैंने लास्ट मंथ मंगाया था, इसको मैंने दोबारा से रिपीट किया है, काफ़ी अच्छा है। और ये प्राइमर है, मुझे बहुत अच्छा प्राइमर लगा इसका कलर बार का। इससे पहले मैं स्टे क्वर्की का यूज़ करती थी, लैक्मे का भी यूज़ किया है ब्लर प्राइमर, वो भी बहुत अच्छा है, बट ये थोड़ा सस्ता सुंदर टिकाऊ है <laughs> तो एक ये मैं लगाती हूँ मॉइस्चराइज़र के बाद में। इसके बाद में कोई भी बीबी क्रीम या सीसी क्रीम जो भी आप लगाना चाहें वो लगा सकते हैं, लेकिन मैंने नाइन टू फाइव लैक्मे की फ़र्स्ट टाइम यूज़ की, इससे पहले मैंने मंगाई थी, वो मुझे काफ़ी अच्छी लगी और फाउंडेशन के बिना ही फाउंडेशन वाला इफ़ेक्ट आता है, तो मैं ये नाइन टू फाइव दोबारा से मंगाई है, ये छोटी वाली ही मंगाई है, तो काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है ये भी। कि अगर मैं बात करूँ तो उसमें मैं यही करती हूँ, जैसे मॉइस्चराइज़र लगा लिया, प्राइमर लगा लिया, उसके बाद में ये बीबी क्रीम या सीसी क्रीम जो भी होती है वो लगा ली। उसके बाद में फेस को एक इवन टोन देने के लिए, इवन नेक को भी एक इवन टोन देने के लिए मैं कॉम्पैक्ट ज़्यादातर यूज़ नहीं करती हूँ डेली रूटीन में। बाहर जाना होता है तभी कॉम्पैक्ट का यूज़ करती हूँ, अगर बाहर नहीं जाना होता तो ये फॉरेस्ट एसेंशियल का है सिल्क एंड डस्टिंग पाउडर, ये आपको कॉम्पैक्ट की तरह ही काम करता है, काफ़ी अच्छा है, मुझे तो बहुत अच्छा लगा, मैं इसी को यूज़ करती हूँ। जो हाइलाइटर होता है हल्का सा, अगर कहीं जाना होता है तो ये लैक्मे का है हाइलाइटर, इसका नंबर, इसका नाम है Sun Kissed. ये हल्का सा ना पीचिश टोन देता है, पिंकी पिंकी से जो हाइलाइटर होते हैं ना वो मुझे उतने पसंद नहीं है जितना कि ये। और ये ना हल्का सा पीच कलर देता है आपकी स्किन के, मेरे फेस पे मुझे अच्छा लगता है, ये सूट करता है तो मैं इसका यूज़ करती हूँ। फेशियर है ये लैक्मे का। और हाँ, लिपस्टिक की, तो लिपस्टिक मैंने दो ली हैं, माई ग्लैम का एक ये लिक्विड लिपस्टिक ली है, ये काफ़ी अफोर्डेबल है और इसका टेक्सचर मैं आपको दिखा देती हूँ। लिक्विड है तो अगर आपने पहले लगाई है तो ये लिक्विड हो जाएगी और फिर उसके बाद में पाँच सात मिनट के बाद में ही ये हो जाएगी बिल्कुल ड्राई, यानी कि मैट बन जाएगी। और इसका टेक्सचर मैं आपको दिखाऊं, ये देखिए कुछ इस तरीके से है, बल्कि साइड में मैं आपको लगा दूंगी। और एक मैंने ली है ये मेबलिन की, मेबलिन की ये सुपर स्टे है जो अभी आई है, सुपर स्टे विनाइल। और ये ये बहुत ही अच्छी खुशबू है इसकी, मैंने पहले भी यूज़ की है। ये ग्लॉसी रहती है, तो अगर आपको मैट इफ़ेक्ट चाहिए तो आप माई ग्लैम की लगा सकते हैं, और अगर ये वाली चाहिए, ग्लॉसी फिनिश चाहिए तो आप ये वाली लगा सकते हैं। मैं क्या करती हूँ, कई बारी दोनों को मिक्स करके लगाती हूँ तो बहुत अच्छा सा कलर आता है। और ये अगर आप देख पा रहे हैं तो कुछ इस तरीके से है। तो दोस्तों बस आज का वीडियो इतना ही था, आशा करती हूँ आपने इंजॉय किया होगा। मेरा टैटू कैसा लगा, ये लाइफ टाइम एक्सपीरियंस था मेरा। और जो इससे पहले आपके साथ में मैंने शेयर किया एलिफेंट वाला, गजराज वाला, वो भी मेरे लिए, मतलब मैंने दूर से तो बहुत बार देखा था, लेकिन पहली बार उसको टच करके देखा तो बहुत अच्छा। और ये तो मेरी मतलब आखिरी सांस तक रहेगा, इससे आपको पता चल जाएगा <laughs> मेरे मन में किसके लिए क्या है। तो बस इतना ही है कि खुश रहिए आप भी, जिस चीज़ से खुशी मिले, जो करके अच्छा लगता है वो करिए। कि मेरे बहुत दिनों से दिल में थी, फाइनली मैंने कर लिया अपने <laughs> मन की। और कभी-कभी मन की भी सुनना चाहिए, इसी को तो कहते हैं सेल्फ लव। तो वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मैं मिलूंगी आपसे एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए बी हैप्पी बी एक्टिव, अपना ख्याल रखिए और मस्त रहिए। Bye bye.